हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Xmarty Knowledge पे। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप लोग आईटीआई के बाद सीटीआई या सीआईटीएस कोर्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि सीटीआई या सीआईटीएस कोर्स क्या होता है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। कौन से छात्र एवं छात्राएँ इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। इस कोर्स को करने के बाद आपको क्या फ़ायदा होगा, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। ओके, चलिए हम बात कर लेते हैं। चलिए हम बात करते हैं कि सीटीआई या सीआईटीएस कोर्स क्या होता है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। इसका आपको ऑफिशियल नोटिस आ चुका है कि कब से फॉर्म फिलअप करना है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। चलिए हम देखते हैं ऑफिशियल नोटिस में क्या दिया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये आपका ऑफिशियल नोटिस है जो कि आपको फॉर्म फिलअप करने का डेट दिया गया है। ओके, चलिए हम बात कर लेते हैं इस ऑफिशियल नोटिस में क्या दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये डीजीटी की तरफ से आपको नोटिस जारी, जारी किया गया है, directorate general of training. Okay, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा आपको दिया गया आपको ministry of skill development entrepreneurship. Okay, चलिए हम बात कर लेते हैं। ये आपका कोर्स जो होता है आपको एक वन ईयर का होता है, यानी एक साल का कोर्स होता है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे। ओके, एडमिशन नोटिस दिया गया आपको दो हज़ार तेईस चौबीस, यानी कि ये कोर्स जो होता है आपको एक साल का होता है। चलिए हम बात कर लेते हैं। यहाँ पे दिया गया आपको admission to course under craft instructor training scheme, यानी कि सी आई टी एस का फुल फॉर्म होता है आपको। Okay, at national skill training institute N S T I. Okay, an institute for training of trainers, okay, I O T S for the academic session दिया गया आपको 2023-24, यानी कि एक साल का यह कोर्स होता है। एकेडमिक सेशन 2023-24 में जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि will be made through all India common entrance test. इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको एक क्या होता है, एक टेस्ट होता है all India common entrance test. Okay, next दिया गया आपको which is scheduled to be held on आठ सात दो हज़ार तेईस, यानी कि आठ जुलाई से आपका एग्जाम होगा, यानी कि आठ जुलाई को आपको ये एग्जाम शेड्यूल किया जाएगा, दिया गया इसमें आपको आठ सात दो हज़ार तेईस। ओके, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि इस फॉर्म को आप कब से फिलअप कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे इस सेक्शन में यहाँ पे दिया गया आपको फॉर्म फिलअप करने का डेट जो दिया गया है, दिया गया आपको दिया गया आपको invited for computer based test. Okay, यानी ये जो एग्जाम होगा आपको सीबीटी एग्जाम होगा, ओके, ऑनलाइन होगा। ओके, नेक्स्ट दिया गया आपको W W W dot NIMI online online admission dot in, इस पर जाके आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम बात करते हैं कि आपको फॉर्म फिलअप कब से आप कीजिएगा, इसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे दिया गया आपको एक छः दो हज़ार तेईस से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो कि आपका लास्ट डेट दिया गया आपको सत्रह छः दो हज़ार तेईस, यानी कि सोलह दिन का आपको समय दिया गया है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। ओके, चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं। ये आपका नोटिस था। ओके, यानी कि फॉर्म फिलअप करने की जो डेट दिया गया आपको एक छः दो हज़ार तेईस से आपका सत्रह छः दो हज़ार तेईस तक आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ओके, यानी सोलह दिन का मात्र आपको समय दिया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि सीटीआई कोर्स क्या होता है, इसके बारे में बात कर लेते हैं और कौन कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, क्या इसमें योग्यता होती है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट टाइम जो बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे CTI या CITS कोर्स क्या होता है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ओके, तो इस सेक्शन में आप देख रहे होंगे। ओके, देखिए इसका फुल फॉर्म जो होता है आपको होता है central training institute for instructor. Okay, इसको हिंदी में जो कहते हैं केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान कहते हैं। ओके, CTI का ही दूसरा नाम क्या है, CITS है। ओके, यानी इसी का ही दूसरा नाम आपको CITS है, यानी कि craft instructor training scheme. Okay, चलिए हम लोग बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं तो आप लोग समझ रहे होंगे कि CTI या CITS एक ही होता है। ओके, यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है आपको central training institute for instructor. Okay, जिसे आप CITS भी कहते हैं, यानी कि क्राफ्ट्स इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम कहते हैं। चलिए नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या एज है, क्या क्राइटेरिया है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए अगर आप NCVT से ITI किए हैं, कोई भी ट्रेड हो आपका, मैकेनिक डीजल हो या इलेक्ट्रीशियन हो या फिटर हो, कोई भी ट्रेड हो, ओके, और आप बीटेक किए हैं या कोई भी ब्रांच से आप बीटेक किए हैं या डिप्लोमा किए हैं या Polytechnic किए हैं तो इस फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इसमें एज का क्या है क्राइटेरिया, तो आपका मिनिमम एज 18 ईयर्स का होना चाहिए। ओके, और मैक्सिमम आपको 14 ईयर्स का होना चाहिए। ओके, यानी कि आप 18 साल से 40 साल तक आप फॉर्म को इस फिलअप कर सकते हैं, यानी कि मिनिमम आपको 18 साल और मैक्सिमम दिया गया आपको 40 ईयर्स। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे कि इसमें क्या आपका योग्यता है। अगर आप NCVT से ITI किए हैं तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, या बीटेक किए होंगे या डिप्लोमा किए हैं या Polytechnic किए हैं तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट जो हम बात कर लेते हैं कि इस कोर्स के करने के बाद आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे हम बात करने जा रहे हैं कि CTI या CITS आप कोर्स कीजिएगा तो इसके बाद क्या आपको फ़ायदा मिलेगा। याद रखिएगा इस कोर्स का जो अवधि होता है आपको ये 1 ईयर का होता है, यानी कि एक साल का ये कोर्स होता है। ओके, देखिए इस कोर्स को करने के बाद आप लोग का एक सर्टिफिकेट दिया जाता है आपको। ओके, यानी कि CTI या CITS का आपको कोर्स अगर कर लीजिए तो आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से। ओके, और आप गवर्नमेंट ITI में टीचर बनना चाहते हैं तो इस कोर्स को आप कर सकते हैं, यानी कि गवर्नमेंट ITI या प्राइवेट ITI में आप टीचर बनना चाहते हैं तो इस कोर्स को आप आसानी से कर सकते हैं। ओके, जैसे आप CTI या CITS कोर्स कीजिएगा तो आप एलिजिबल है गवर्नमेंट ITI में फॉर्म फिलअप करने के लिए टीचर पद हेतु। ओके, यानी कि अगर आप टीचर बनना चाहते हैं गवर्नमेंट ITI कॉलेज में या प्राइवेट ITI कॉलेज में बनना चाहते हैं टीचर, तो इस फॉर्म को आप फिलअप कर सकते हैं और यह कोर्स कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आप ये कोर्स कर लेते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं गवर्नमेंट ITI कॉलेज में या प्राइवेट ITI कॉलेज में, और वहाँ पे आप शिक्षक के रूप में कार्य कर सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट ITI में आपका अगर चयन हो जाता है तो इसमें आपको सैलरी जो दिया जाता है लगभग आपका 35 से 70 हज़ार तक के बीच दिया जाता है आपको, 35 से आपका सत्तर हज़ार के बीच आपको सैलरी दिया जाता है। अगर आपको प्राइवेट आईटीआई कॉलेज में अगर आपको जॉब करना है तो अगर इसमें देता है आपको पंद्रह से लेके पंद्रह से लेके तीस हज़ार तक आपका सैलरी दिया जाता है। जैसा अनुभव हो, अनुभव के आधार पर आपको इसमें बढ़ा भी दिया जाता है सैलरी। ओके, तो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा कि सीटीआई या सीआईटीएस कोर्स क्या होता है, इसके बारे में आप लोग पता, इसके बारे में आप लोग को पता चल गया होगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि सीटीआई या सीआईटीएस फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे इसके बारे में आप वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ओके, और सीटीआई या सी, सी, सीटीआई या सीआईटीएस का इंट्रेंस एग्जाम का क्या सिलेबस होता है, क्या एग्जाम पैटर्न होता है, इस पर अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। ओके, तो मिलते हैं नए वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के ऊपर एक लाइक कर दीजिए और एक शेयर कर दीजिए। ओके, और जो भी स्टूडेंट के बीच, जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, उसके बीच ये वीडियो आप लोगों को शेयर जरूर कर देना है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, धन्यवाद।